हेलो गाइस, वेलकम टूर यूट्यूब चनल सुरदीफ, दिस इस सुपासा सिंग और हम अपने कंट्रोल फ्लो के सेक्शन पे आ गये हैं अब डू वाइल लूप के टॉपिक पे जैसा कि पहले हमने फॉल लूप समझा था, फिर हमने वाइल लूप समझा, फिर अब हम आ गए हैं डू वाइल के टॉपिक पे तो चलिए आईए, पहले इसका syntax समझते हैं syntax में पहले हम अपना code in slice करते हैं हमें अपना जो भी in slice करना होगा variable पहले हम वो करेंगे फिर do के अंदर हम अपना code execute कर देते हैं बिना condition चेक ही है कि condition true है या false फिर हम यहाँ पे अपना update का statement लिखते हैं हमें increment करना हो या decrement करना हो या जो भी फिर हम अपनी while की condition लिखते हैं जैसे कि आप देख सकते हो हमने यहाँ माई जो while की condition है यह बाद में चेक करी है यह true है या false हम while loop में क्या करते थे while loop में सबसे पहले हम condition चेक करते थे फिर code execute करते थे बड़ यहाँ पे do यह कह रहा है पहले ही code execute कर दो फिर update करो फिर condition चेक करो चलिए आएए इसकी working समझते है practically so last lecture में हमने यहाँ पे for का समझ रहा था and any while समझ रहा था and now हम अब कहाँ पे do while loop के बारे में समझेंगे तो पहले हम अपना शायद इसी code को use कर लेते है so guys यहाँ पे हमारा जो while का statement था यह यह कह रहा था कि अगर हमारा जो i है यह 10 से या तो छोटा होना चाहिए या तो बराबर होना चाहिए अगर यह i से बड़ा हुआ तो यह while false हो जाएगा और यह execute time होगा तो अगर मैं यहाँ पे i की value को 11 कर दू तो क्या हमारी जो values यहाँ पे 1 से लेके 10 तक print हो रही थी वो होगी आप बता सकते हो मुझे comment करके भी लीजे वीडियो पे comment कर दे न फिलाल मैं इसको run करके आपको दिखाती हो कुछ भी print ने हुआ क्यों print नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे हमारा while statement के अंदर जैसे ही आया इसने चेक किया कि 11 10 से ना ही छोटा है ना ही उसके पराबर है तो इसने उस execute नहीं किया बट अगर हमने यहाँ पे 6 कर दिया तो इसने 6 से लेकर बात तक के बट अब हम चाहते हैं कि यह condition चेकीडा करे पहले हमारा जो statement हम जो चाहते हैं print करवाना यह वो print करे तो उसके लिए हमें पहले यहाँ पे do का use करना होगा अब मैंने इसको execute किया और यहाँ पे आप देख सकते हो इसने 6 से लेकर हमारे 10 तक की values प्रिंट कर दिये आप कोगे तो similarly work कर रहा है difference क्या है difference difference अब आप समझे होंगे difference हमारा यह है कि इसने मैंने यहाँ पे initialize किया है 11 अब यहाँ पे while के अंदर जो condition लिखी है false है बड़ स्टिल जब इसके अंदर यह आया तो पहले इसने हमारा जो first statement है false होने के बाद भी उसे execute कर दिया and guys बहुत important बात हमने यहाँ पे java tutorial के series में 10 lectures almost upload हो गये है and all the lectures यहाँ पे scheduled है जो कि आपको time to time between two to three days आपको मिलते रहेंगे तो please फेल इसको follow करिएगा ताकि आपसे कोई भी important topic मिसना हो आगे चिक नहीं किया फदर उसको proceed नहीं किया loop जैसे हमारे इस line by line code execute करता है इसने वो process नहीं किया पर्ट हमारे जो पहला condition इस पे आया इसने वो statement हमारा print कर दिया so I hope मुझे लगता है कि आप इसकी working समझ गए होंगे do while or while के बीच में difference भी समझ गए होंगे वीडियो पसंद आई हो तो please like करिएगा comment करिएगा, share करिएगा चैनल को subscribe ना किया हो तो please subscribe कर दीजेगा and अगर आपको कोई भी ऐसे doubts आते हैं जो आपको solve नहीं हो पा रहे हैं comment section पे reply करने के बाद भी तो आप description box में हमारे telegram channel का link provided है आप उस link पे click करके हमारे channel पे join कर सकते हैं जहां पे मैं आपके almost सारे ही doubts clear कर दूँगी and guys, बहुत important बात हमने यहापे java tutorial के series में 10 lectures almost upload हो गए है and all bhi lectures यहाँ पे scheduled है जो कि आपको time to time between two to three days आपको मिलते रहेंगे so please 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 follow करिएगा ताकि आपसे कोई भी important topic miss ना हो and हमें support करने के लिए please join button पे click करिएगा thank you